बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम to all the aspirants, welcome to Learn with Iqra Aslam. तो व्यूअर्स, आज की वीडियो होने वाली है हमारी बाकी वीडियो से डिफरेंट, क्योंकि ये वीडियो उन लोगों के लिए है जो पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन की तरफ से लेक्चररशिप की सीट्स के अनाउंसमेंट का वेट कर रहे थे। जी हाँ, PPSC ने अभी हाल ही में लेक्चररशिप की सीट्स अनाउंस कर दी हैं, जो कि LECTURER MALE की सीट्स हैं और पंजाब के कॉमर्स कॉलेजेस के लिए अनाउंस की गई हैं। लेकिन ये वीडियो उन लोगों के लिए भी है जो फ्यूचर में सीट्स अनाउंसमेंट का वेट कर रहे हैं, जैसे कि LECTURER FEMALE की सीट्स, क्योंकि अनाउंसमेंट से पहले ये ज़रूरी है कि आपके पास कंप्लीट इन्फॉर्मेशन हो ताकि फिर आप सिर्फ तैयारी पर फोकस कर सकें। तो व्यूअर्स, मेरी खुद की selection Punjab public service commission के 2021 के बैच में एज एन ENGLISH LECTURER हो चुकी है अल्हम्दुलिल्लाह, और PPSC से रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन मैं आपके साथ अपने एक्सपीरियंस की बेस पे शेयर करूंगी। तो व्यूअर्स, पहला क्वेश्चन जो किसी भी डिग्री होल्डर लड़के या लड़की की माइंड में होता है कि LECTURER की सीट पे अप्लाई करने के लिए MPhil ज़रूरी है या नहीं, या सिर्फ मास्टर्स या बीएस डिग्री होल्डर भी अप्लाई कर सकते हैं। तो बहुत सारे केसेस में ये भी होता है कि कुछ लोगों का MPhil अभी कंप्लीट नहीं होता या फिर वो बीएस करके अभी फारिग ही हुए होते हैं और सीट्स आ जाती हैं। इस तरह के केसेस में कैंडिडेट्स में ये परेशानी आम तौर पर पाई जाती है और बाज़ औक़ात अपनी सराउंडिंग्स में आपको ये भी सुनने को मिलता है कि MPhil के बगैर आपका कोई चांस नहीं। तो व्यूअर्स, इसका जवाब ये है कि ऐसा कुछ भी नहीं है। अगर आप PPSC के ऐड को गौर से देखें तो रिक्वायर्ड क्वालिफिकेशन में ये क्लियरली मेंशन्ड होता है कि आपको रेलिवेंट सब्जेक्ट में मास्टर्स या बीएस की डिग्री चाहिए अप्लाई करने के लिए और डिग्री में मिनिमम सेकंड डिवीज़न होनी चाहिए। आपके फाइनल मेरिट में MPhil के कोई एडिशनल मार्क्स नहीं होते। व्यूअर्स, अगर मैं आपको अपनी एग्जांपल दूं तो मेरी सिलेक्शन के टाइम पर अगस्त 2020 में सीट्स अनाउंस हुई थी और मैंने बीएस भी अगस्त 2020 में ही कंप्लीट किया था, कोई गैप नहीं था और मैंने MPhil में अभी एडमिशन भी नहीं लिया था। तो इस पॉइंट को क्लियर कर लें कि LECTURER या bps-17 की सीट के लिए MPhil या बीएड रिक्वायर्ड नहीं होते। और दूसरा क्वेश्चन जो किसी भी PPSC एस्पायरेंट के माइंड में आता है वो ये है कि क्या जॉब एक्सपीरियंस ज़रूरी है, और अगर हाँ तो कम अज़ कम कितना जॉब एक्सपीरियंस होना चाहिए। अगेन, ऐसी कोई डिमांड LECTURER की पोस्ट के लिए तो बिल्कुल भी नहीं होती, ना ही आपसे आपका कोई एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट मांगा जाता है। इन केस अगर आप कोई जॉब कर रहे हैं तो आप उसको अपने इंटरव्यू में जस्ट मेंशन कर सकते हैं, अदरवाइज़ कंपलसरी नहीं है। अगेन, अगर मैं आपको अपनी एग्जांपल दूं, जैसा कि मैंने पहले बताया कि मेरी सिलेक्शन फ़ौरन हो गई थी और कोई गैप नहीं था, तो मेरे पास किसी किस्म का कोई वर्क एक्सपीरियंस भी नहीं था और ना ही फाइनल मेरिट में इसके कोई एडिशनल मार्क्स होते हैं। थर्ड क्वेश्चन जो पॉसिबली माइंड में आता है वो ये कि फाइनल मेरिट बनता किस बेस पे है। तो व्यूअर्स, फाइनल मेरिट में तीन चीज़ें काउंट होती हैं। नंबर वन, एकेडमिक क्वालिफिकेशन के marks, number two, written test के मार्क्स और नंबर थ्री, इंटरव्यू के मार्क्स।
आपके एकेडमिक क्वालिफिकेशन के मार्क्स में मैट्रिक, इंटर और मास्टर्स या बीएस के मार्क्स की परसेंटेज कैलकुलेट होती है और फाइनल मेरिट में इसका वेटेज 40 मार्क्स होता है, यानी 40 मार्क्स आपकी एकेडमिक क्वालिफिकेशन के होते हैं। दूसरे नंबर पे आता है रिटन टेस्ट, जो कि 100 मार्क्स का होता है और पास होने के लिए आपको 40 मार्क्स लेना होंगे। फाइनल वेटेज इसका 50 मार्क्स का है, यानी अगर आपने टेस्ट में 100 में से 50 मार्क्स लिए हैं तो फाइनल मेरिट में 25 मार्क्स काउंट होंगे, यानी हाफ मार्क्स काउंट होंगे। तो इस तरह रिटन टेस्ट के मार्क्स हुए 50। और थर्ड पे आता है इंटरव्यू, जिसका वेटेज सबसे ज़्यादा है, यानी कि 100 मार्क्स, और फाइनल मेरिट में इसके 100 मार्क्स ही कंसिडर होते हैं। तो इस तरह फाइनल मेरिट होता है 190 मार्क्स का। 190 में से आप जितने भी मार्क्स लेते हैं वो डिसाइड करेंगे कि आप मेरिट लिस्ट में कौन से नंबर पे आते हैं। फोर्थ क्वेश्चन आमतौर पर होता है रिटन टेस्ट के पैटर्न के बारे में, और कैंडिडेट्स इस बारे में सबसे ज़्यादा कंसर्न भी होते हैं। तो व्यूअर्स, रिटन टेस्ट आपका होता है एमसीक्यूज़ बेस्ड और इसके टोटल मार्क्स 100 होते हैं। 100 में से 80 एमसीक्यूज़ आपके सब्जेक्ट बेस्ड होते हैं। फॉर एग्जांपल, अगर आप LECTURER ENGLISH की पोस्ट पर अप्लाई कर रहे हैं तो 80 मार्क्स के एमसीक्यूज़ आपके इंग्लिश के सब्जेक्ट की बेस पर होंगे, और अगर आप LECTURER MATHS की सीट के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो 80 मार्क्स के एमसीक्यूज़ आपके मैथ्स के सब्जेक्ट की बेस पर होंगे, जबकि 20 एमसीक्यूज़ जनरल नॉलेज बेस्ड होते हैं, जिसमें डिफरेंट डोमेन्स आ जाती हैं। For example, current affairs, world affairs, Pakistan studies, social studies और इस तरह की दूसरी डोमेन्स। पेपर सॉल्व करने के लिए आपको 90 मिनट्स का टाइम दिया जाता है और याद रहे कि पेपर्स में नेगेटिव मार्किंग भी होती है, यानी एक गलत आंसर पर आपके 0.2 मार्क्स डिडक्ट होंगे और जितने मार्क्स आप लेंगे उनका हाफ आपके मेरिट में ऐड होगा। कोशिश करें कि रिटन टेस्ट में मैक्सिमम मार्क्स लें। नेक्स्ट क्वेश्चन होता है इंटरव्यू के हवाले से। तो इंटरव्यू के लिए आपको उस सूरत में कॉल किया जाता है अगर आप रिटन टेस्ट पास कर चुके हैं, यानी आपने 40 से अबव मार्क्स ले लिए हैं। इंटरव्यू के लिए मेरिट इस बेस पर बनता है कि एक सीट पर 5 कैंडिडेट्स को कॉल किया जाता है। उस हिसाब से अगर आप टेस्ट पास कर चुके हैं और आपके टेस्ट के मार्क्स इतने हैं कि आप फर्दर कम्पीट कर सकते हैं, तो आपको ईमेल के ज़रिए आपका इंटरव्यू कॉल लेटर भेज दिया जाता है। इंटरव्यू किस तरह का होता है और उसके लिए क्या तैयारी करनी चाहिए, इस पर एक सेपरेट वीडियो ज़रूर बनाऊंगी। अगला क्वेश्चन जो आपके माइंड में आ रहा होगा वो ये कि अप्लाई कैसे करना है। तो व्यूअर्स, PPSC की एप्लीकेशंस ऑनलाइन ही सबमिट होती हैं, फिजिकल एप्लीकेशंस नहीं ली जाती और आप घर बैठे अपने मोबाइल या लैपटॉप से अप्लाई कर सकते हैं पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन की वेबसाइट के थ्रू। अगर आप चाहते हैं कि मज़ीद डिटेल आपके साथ शेयर की जाए कि PPSC की वेबसाइट को इस्तेमाल करते हुए अप्लाई कैसे करना है, तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। नेक्स्ट वीडियो में हम इंशाल्लाह पूरी डिटेल के साथ इस प्रोसेस को डिस्कस करेंगे।
क्योंकि व्यूअर्स ये सब डिटेल एक वीडियो में बताना पॉसिबल नहीं है। तो व्यूअर्स ये थे वो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कैंडिडेट के माइंड में लाजमी आते हैं जब वो अप्लाई करने का सोचते हैं। होपफुली बहुत सारे पॉइंट्स आपके क्लियर हो गए होंगे। अगर इससे रिलेटेड कोई और क्वेरीज हों तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और इंटरव्यू और अप्लाई करने के तरीके के हवाले से इस चैनल पे आपको बहुत जल्द वीडियो देखने को मिलेगी, सो स्टे ट्यून्ड।